नमस्कार मित्रों, आप सभी का जो है हमारे YouTube channel GyanTilak IAS Academy में स्वागत है। मैं रुपेश वर्मा आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि यूपी police vacancy का जो है मार्ग प्रशस्त हो चुका है और इसी को जो है मैं एक लाइन के साथ स्टार्ट करता हूं कि थकना नहीं, थमना नहीं, रुकना नहीं, झुकना नहीं, आगे ही बढ़ते जाना है, क्योंकि पतझड़ के बाद बसंत ऋतु आना है। तो बसंत ऋतु उन सभी स्टूडेंट के लिए है कि जो बहुत लंबे अरसे से, बहुत लंबे समय से जो है यूपी पुलिस की vacancy का इंतज़ार कर रहे थे। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं कि जो है यहाँ पर यूपी police bharti और प्रोन्नत बोर्ड के द्वारा जो है सारी प्रक्रियाएं पूर्ण कर ली गई हैं और जो देरी चल रहा था उन प्रक्रियाओं को लेकर चल रहा था, अब सारे मापदंड को पूरा कर लिया गया है। तो इसमें जो है आज न्यूज़पेपर की कटिंग है, इसमें आया था कि यूपी पुलिस में बासठ हज़ार भर्तियां जनवरी से होंगी। कब होंगी? जनवरी से होंगी। और प्लस जो है ये कहा गया कि इसमें जो है हम देख लेते हैं कि कितने खिलाड़ियों कितने खिलाड़ियों का कोटा फिक्स किया गया है, कितने जेल वार्डन हैं, कितने सब इंस्पेक्टर हैं, कितने जो पुलिस रेडियो ऑपरेटर हैं, इन सभी चीज़ को हम देखेंगे। तो मित्रों इसमें देखेंगे पहला कि इसमें कांस्टेबल का जो है जो टोटल पद है वो बावन हज़ार बावन हज़ार छः सौ निन्यानवे पद हैं। और ये ऑनलाइन की प्रक्रिया जो है, ऑनलाइन की प्रक्रिया ये दिसंबर लास्ट से या जनवरी के प्रारंभ से जो है स्टार्ट हो सकती है। इसमें देख लेते हैं कि जेल वार्डन के जो है अट्ठाईस सौ तैंतीस पद इसमें आए हैं। सब इंस्पेक्टर SI के पद जो है यहाँ पर चौबीस सौ उनहत्तर पद आए हैं। लेकिन अगर पुलिस रेडियो ऑपरेटर का देख लिया जाएगा तो इनका जो है चौबीस सौ तीस जो है पद शामिल किए गए हैं। हालांकि अगर लिपिक समूह की बात कर लिया जाए तो इनकी पदों की संख्या जो है ये 545 बताई जा रही है। हालांकि वीडियो आप लोग को अच्छी लगे कि आप लोग जो है वीडियो को अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करिए और लाइक भी करिए। अगर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करिए, चूँकि हम ऐसे update आप लोग को देते रहेंगे। हमारी ऑनलाइन क्लासेज भी इससे चलती रहती हैं। और ये वीडियो जो है उन ग्रामीण प्रवेश में रहने वालों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है जहाँ पर न्यूज़पेपर संभव नहीं हो पाता। तो मित्रों इसमें हम देखेंगे कि जो है कंप्यूटर ऑपरेटर के जो है इसमें आठ सौ बहत्तर पद को शामिल किया गया है और जो है कंप्यूटर प्रोग्रामर के जो है यहाँ पर पचपन पद जो है इसमें रहेंगे। बात कर लेते हैं इसमें कि कुशल खिलाड़ी कोटे से जो है यहाँ पर 521 पद को जो है शामिल किया गया है। और पुलिस विभाग में जो है 2017 से अब तक अगर बात कर लिया जाए तो एक दशमलव साठ लाख पदों पर भर्ती जो है की जा चुकी है। तो इन तो जो भी स्टूडेंट हैं उन सभी को जो है अभी से आप लोग लग जाइए, चूँकि अब ज़्यादा समय नहीं बचा है। ऑनलाइन से दो तीन महीना बाद तुरंत एग्जाम होने की संभावना है और जिस हिसाब से सारे आयोग जो है काम कर रहे हैं तो हो सकता है भाई बिहार की तर्ज पर यूपी में भी काम तेज़ी से चले। तो आप लोग जो है अपनी तैयारी में लगे रहिए। धन्यवाद।